मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे घटनाक्रम पर चर्चा करने के लिए जो कि pakistan की बिगड़ती हालात में और बुरी स्थिति करने की योग्यता रखता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि pakistan अमेरिका के साथ एक लंबे समय तक नॉन नाटो अलाई के रूप में, नम्मा के रूप में जुड़ा हुआ है। क्या होता है इसका मतलब आज के सेशन में हम बताएंगे, लेकिन इस सेशन में यह भी बताएंगे कि शायद इससे वो स्टेटस छिन सकता है, और अगर ऐसा छिन गया तो फिर खैरात में मिलने वाली वो रकम जिसके माध्यम से आतंकियों को मारने के नाम पर वो जो अमेरिका से धन वसूलता है, शायद वो ना वसूल पाए। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन में, और कहां से ये खबर ओरिजिन होती है उसको वहां तक लेकर चलते हैं। आप यहां पर एक खबर देखते हैं, US law maker introduce bill to terminate Pakistan designation as major non NATO ally. <clears throat> इस भाषा को पहले एक ही लाइन में समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। pakistan के अंदर नॉन नाटो अलाई क्या है ये बाद में बताएंगे। इससे पहले US law maker, law maker का मतलब जैसे इंडिया के अंदर विधानसभा में विधायक लॉ मेकर होता है, संसद के अंदर सांसद लॉ मेकर होता है। लॉ मेकर से अर्थ हुआ कि लॉ बनवाने वाले, और लॉ कहां बनता है? संसद के अंदर बनता है। ऐसे ही अमेरिका के अंदर संसद के अंदर, वहां की संसद को कांग्रेस कहते हैं। कांग्रेस के अंदर वहां पर दो सदन होते हैं, एक हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होता है और एक सीनेट होता है। उच्च सदन को आप सीनेट कहते हैं। इनमें से एक सांसद महोदय के द्वारा, अमेरिका के एक सांसद महोदय के द्वारा एक बिल लाया गया है। जैसे भारत में बिल लाया जाता है, ऐसे वहां पर भी बिल लाए जाते हैं। बिल लाने का अर्थ हुआ कि एक प्रस्ताव लाया गया संसद के सामने, और वो अब प्रस्ताव पर बहस होगी, बहस के बाद में वो बिल पास हो जाएगा। अगर वो पास हो जाता है तो जो इस बिल में डिमांड की गई बातें हैं वो कानूनी रूप से लागू हो जाएंगी। ऐसे ही अमेरिका के अंदर एक लॉ मेकर के द्वारा <clears throat> यानी कि एक सांसद के द्वारा एक बिल इंट्रोड्यूस किया गया है, जिसका मकसद क्या है? Terminate Pakistan designation as major non NATO ally. यही हमने लिखा है, गैर नाटो सदस्य का दर्जा करेगा खत्म। ऐसा क्यों कहा गया है? क्योंकि अगर यह बिल पास होता है तो इसके पास से नॉन नाटो मेंबर का दर्जा छीन लिया जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई। अब आपका सवाल बचता है कि ये नॉन नाटो अलाई का मतलब क्या होता है। इसका मतलब क्या होता है? नाटो आप सब जानते हैं, नाटो का अर्थ हुआ नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, यानी वो संगठन जो कि अमेरिका ने द्वितीय विश्व युद्ध के बाद शीत युद्ध के काल में अपने चाहने वालों का बनाया था। ऐसे देश जिनके साथ उसने कसम खा रखी थी कि यदि आपके ऊपर हमला हुआ तो वो हमला मुझ पर भी कंसीडर किया जाएगा। ऐसा कहकर उसने 30 देशों को अपने गुट में बिठा लिया था, जिसे आज आप नाटो के नाम से जानते हैं। हालांकि शीत युद्ध खत्म हो चुका है, सोवियत रूस 1991 में 15 देशों के अंदर टूटकर बर्बाद हो चुका है, उसके बावजूद भी आज भी नाटो एग्जिस्ट करता है। नाटो एग्जिस्ट करता है, लेकिन नाटो के 30 देशों ने तो आपस में एक दूसरे के साथ साथ जीने मरने की कस्में खा ली, लेकिन बहुत से देश ऐसे भी थे जिन्हें नाटो में शामिल इसलिए नहीं किया गया क्योंकि वो उस लायक दिखते नहीं थे, या फिर यूं समझिए कि उन देशों ने अपनी इच्छा व्यक्त नहीं की थी कि हमें भी नाटो मेंबर बनना है, लेकिन अमेरिका का करीबी रहना है और करीबी रहने की कुछ रकम लगेगी। ऐसी स्थिति में उन देशों को दर्जा दिया गया नॉन नाटो एलाई का, यानी ऐसे देश जो कि नाटो के अलाई तो हैं लेकिन नाटो मेंबर नहीं है, अर्थात non-नाटो अलाई, अलाई का मतलब मित्र है, नाटो मेंबर नहीं है। ऐसे देश दुनिया में कुल मिलाकर 19 हैं। इन 19 में से एक pakistan है, एक और अफगानिस्तान हुआ करता था जिसे 2022 में छीन लिया गया स्टेटस, जब, जब अमेरिका अफगानिस्तान छोड़कर चला गया। pakistan के पास भी यह स्टेटस उपलब्ध है, यानी कि 30 देश तो ऐसे हैं जो कि नाटो हैं और 19 देश दुनिया के ऐसे हैं जो नाटो तो नहीं है लेकिन अमेरिका के साथ हमेशा साथ रहकर काम करने को तैयार हैं। उन देशों को अमेरिका कुछ ना कुछ फाइनेंशियल एड, मिलिट्री की सुविधाएं देता रहता है। ऐसी सुविधाएं pakistan को भी मिलती रही हैं। अब इन सुविधाओं को छीनने की बात चल रही है। ऐसी स्थितियां क्यों बनी? कारण सबको पता है, आतंकवाद। आप यहां पर देख सकते हैं pakistan में loss major non NATO ally status after US law maker moves bill in house. उम्मीद है आपको अब न्यूज की हेडिंग और कटिंग से जो तात्पर्य निकलना चाहिए वो समझ में आ गया होगा। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि पूरी देश, पूरी दुनिया के अंदर, pakistan के अंदर जिस प्रकार का टेरर को लेकर काम हो रहा है, उसे लेकर के जिस तरह की टेररिस्ट एक्टिविटीज यहां चल रही हैं, उसके बाद निकला हुआ गुस्सा है। तो उम्मीद है आपको ये बात अच्छे से अब क्लियर हो चुकी होगी कि अल्टीमेटली क्या चाहते हैं ये लोग। ठीक है, अमेरिका के सांसद हैं जो कि एरिजोना से बिलोंग करते हैं, उन्होंने इस बात की डिमांड की है। इनका नाम है एंडी बिग्स। इन्होंने अपना विधेयक प्रस्तुत कर दिया है। अमेरिका जहां 50 राज्य हैं उनमें से एक राज्य है एरिजोना, यहां से आते हैं ये सांसद जिनका नाम है एंडी बिग्स। और ये क्या डिमांड करते हैं कि अमेरिका को लगना चाहिए कि pakistan जो है वो इस समय आईएसआई की मदद से हक्कानी नेटवर्क को प्रमोट करा रहा है। साथियों, ये स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है। असल मायने में pakistan और अमेरिका ने मिलके कभी एक आतंकी संगठन बनाया था जिसका नाम था हक्कानी नेटवर्क। असल में pakistan के अंदर एक एरिया है वेस्ट वजीरिस्तान करके, वहां पे कुछ आतंकियों को स्पेशली ट्रेंड किया गया था उस समय जब अफगानिस्तान में सोवियत रूस का बोलाबाला हुआ करता था। साथियों, अमेरिका और रशिया एक दूसरे से लंबे समय तक दुनिया के विभिन्न देशों में अपने अपने तरीके की लड़ाई लड़ते आए हैं। इनमें से एक लड़ाई अफगानिस्तान में भी लड़ी गई थी। जब अफगानिस्तान में तालिबान नहीं था, उससे पहले यूएसएसआर का काफी ज्यादा प्रभुत्व अफगानिस्तान में हुआ करता था, लेकिन अमेरिका को यह फूटी आंख नहीं सुहाया। इस वजह से अमेरिका ने अफगानिस्तान के अंदर रहने वाले कुछ लड़कों को आतंकी बना दिया। वो लड़के आज तालिबान के नाम से जाने जाते हैं। तालिब का अर्थ ही होता है शिक्षा लेने वाले लोग। ऐसी स्थिति में एक और ग्रुप क्रिएट किया गया जिसका नाम था हक्कानी नेटवर्क। हक्कानी नेटवर्क असल में अमेरिका की खुफिया एजेंसी सीआईए और pakistan की खुफिया एजेंसी आईएसआई, इन दोनों के द्वारा मिलकर किया गया एक समूह था। इस हक्कानी नेटवर्क ने सोवियत रूस की जो फोर्सेस अफगानिस्तान में काम कर रही थी 1970 और 80 के दशक में, उन्हें वहां से भगाने का भरपूर काम किया। लेकिन साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, जब आपका दुश्मन ही नहीं बचता तो जो राक्षस प्रवृत्ति का आदमी है वो अपना ही घर खाने लगता है। हक्कानी नेटवर्क बनाया था सोवियत रूस को भगाने के लिए और 91 के बाद सोवियत रूस तो चला गया। सोवियत रूस तो चला गया, लेकिन अब अफगानिस्तान में ये जो राक्षस और जिन्न रूपी आतंकी प्रकट कर दिए थे तालिबान और हक्कानी नेटवर्क जैसे, अब ये किसको खाएं? तो ऐसी स्थिति में चूंकि सोवियत रूस तो बचा नहीं, इन्होंने अफगानिस्तान को ही निगलना शुरू किया। वो अफगानिस्तान जो कि कभी तरक्की पसंद और अमन पसंद हुआ करता था, अब वो इन्हीं आतंकियों की बलि चढ़ गया। ऐसी स्थिति में अमेरिका जो इनका पनाहगार हुआ करता था, पाकिस्तान जो इनका पनाहगार हुआ करता था, इन्हीं जगह पर आतंकी हमले और इन्हीं के लोगों की किडनैपिंग शुरू हो गई। यानी इन्होंने तरीका निकाल लिया कि यार तुमने जो टैक्टिक सिखाई है, अब इन्हीं टैक्टिक का उपयोग करके हम तुम्हारा अपहरण करेंगे, तुम्हारी मर्डर करेंगे और तुमसे पैसे वसूलेंगे। अमेरिका ने जो जिन्न बनाया था वो जिन्न अब पलट करके अमेरिका की ही तरफ दौड़ने लगा। हालात ये हुए, वर्ष 2000 के अंदर आपको मालूम है कि किस प्रकार से अमेरिका के ट्विन टावर पर आतंकियों ने हमले किए। वो आतंकी और कहीं नहीं अपितु अमेरिका के द्वारा ही ट्रेंड आतंकी थे जो कभी यूज करने के लिए बनाए गए थे। वही आतंकी जाकर के दुनिया भर में आतंकी हमले अमेरिका पर किए, क्योंकि उन्हें समझ में आ गया कि रशियंस से ज्यादा जो वैल्यू है मारने की वो अमेरिकन्स की है, जिससे पैसा बढ़िया मिलेगा। अब स्थितियां कुछ बदल चुकी हैं। क्यों? क्योंकि जिस अलकायदा को खत्म करने के लिए अफगानिस्तान में अमेरिका ने इतना पैसा बहाया, वहां पर अमेरिका खुद हार कर चला गया। क्यों? क्योंकि जिन्हें खुद ने ट्रेनिंग दी हो, जिन्हें पूरी वार टैक्टिक्स खुद ने सिखाई हो, उनके सामने कोई कैसे जीत सकता है। अमेरिका को निकलकर जाना पड़ा। अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप के शासनकाल के अंदर अफगानिस्तान छोड़कर तालिबान के हवाले चला तो गया, अब लेकिन वो वापस से वही तरीके अपना रहा है। कौन से? अफगानिस्तान में तालिबान को कमजोर करने के वही पुराने पैंतरे। अमेरिका पाकिस्तान को पैसे देकर के ये सारे काम करवाता रहा है। रिसेंटली चाहे आपने अल जवाहिरी की मौत देखी हो या हक्कानी नेटवर्क से जुड़े आतंकियों को मरवाने के प्रयास देखे हों। इसी क्रम में फिलहाल जो धमकी दी जा रही है पाकिस्तान को वो ये है कि जो हक्कानी आपने और हमने मिलकर बनाया था उसे आपको खत्म करना होगा। असल मायने में हक्कानी नेटवर्क को खत्म करना अमेरिका और आईएसआई के लिए चुनौती इसलिए है क्योंकि वो हक्कानी नेटवर्क इन दोनों के तरीके जानता है। अब आईएसआई की एक्सटेंडेड विंग के रूप में हक्कानी नेटवर्क काम करता है। तालिबान के अंदर यानी अफगानिस्तान के अंदर सरकार में उच्च पदों पर बैठा हुआ है। पाकिस्तान की मौत इसलिए है कि वो उस हक्कानी को कैसे खत्म करे जिसे उसने खुद बनाया हो। अब चूंकि वो अफगानिस्तान के अंदर सरकार में है, अगर उन्हें कुछ नुकसान होता है तो अफगानिस्तान पाकिस्तान से बदला ले लेगा और ऐसी स्थिति में पाकिस्तान के दोनों तरफ, एक तरफ मौत के लिए कुआं है तो एक तरफ खाई है। ऐसी स्थिति में अमेरिका के द्वारा इससे कहा जा रहा है कि तुम्हें हम सर्टिफिकेट देंगे कि तुम हमारे नॉन नाटो अलाई हो या नहीं, अगर तुम हमारे इन कामों को करने में कामयाब होते हो तब तो तुम्हें नॉन नाटो अलाई कहा जाएगा, अदरवाइज तुम्हें इससे भी हटा दिया जाएगा। यानी खैरात में मिलने वाली जो बेगार है वो भी इन्हें अब छूट जाएगी। मुसीबत यह है कि अमेरिका इसके द्वारा जो प्रेशर डालने का काम कर रहा है, संभव है कि आने वाले समय में पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी मुसीबतें खड़ा कर दे। आपके सामने ये वो बिल की प्रति है जिसे आप देख सकते हैं और यह वो सांसद हैं जिनके द्वारा यह बिल लाया गया है। यहाँ पर अमेरिका के इस सांसद ने डोनाल्ड इसने <clears throat> डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी से है वैसे ये सांसद, इसने इनसे बाइडेन से ये डिमांड की है कि आप अगर उन्हें नॉन नाटो अलाई रखना चाहते हैं तो हर साल उन्हें सर्टिफिकेट दे करके पहले सर्टिफिकेट दें कि हाँ तुमने अमेरिका के हित में काम किया, ये तुम्हारा सर्टिफिकेट पकड़ो, अब हम तुम्हें पैसे देंगे। अगर ये स्थितियां बनती हैं, अमेरिका से जो मांग की गई हैं, तो निश्चित ही ये बहुत शर्मिंदगी भरी होगी पाकिस्तान के लिए। ठीक है, नाटो नाटो जिसके अंदर तीस सदस्य हैं, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ये तीस मेंबर हैं आपके सामने। इसका मुख्यालय और भाषा से जुड़ी जो बातें हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं। यहाँ संस्थापक सदस्य बारह थे। इसके बाद में इसका सैन्य गठबंधन, ब्रसेल्स मुख्यालय, तीस सदस्य, फ्रेंच भाषा, ये सब आपको बेसिक बातें कई बार पढ़ाई हुई हैं। ये है वो मेजर नॉन नाटो अलाई जिन्हें आप मन्ना के नाम से जानते हैं, मेजर नॉन नाटो अलाई जिसमें वर्तमान में उन्नीस देश हैं। जॉर्ज डब्ल्यू बुश के टाइम पर पाकिस्तान को वर्ष दो हज़ार चार के अंदर यह उपाधि दी गई थी। अब आप पूछेंगे तो इसको मेजर नॉन नाटो अलाई बनाया कैसे गया था? जब अमेरिका के ऊपर अफगानिस्तान में रह रहे तालिबान या अलकायदा के आतंकियों ने हमला किया तो अमेरिका को अफगानिस्तान में हमला करने के लिए एक सहयोगी चाहिए था जो कि पाकिस्तान मिल गया। वो बिक गया और उसने बिक करके पाकिस्तान की भूमि को अमेरिकी हमलों के लिए उपलब्ध कराया। तो अमेरिका को इसे कुछ तो देना था किराए के रूप में <clears throat> तो इसने इसे मन्ना का यानी कि नल्ले को मन्ना का दर्जा दे दिया। मन्ना का जब दर्जा इसको मिला मेजर नॉन नाटो अलाई का, ये उससे प्रसन्न हुआ और इसे खैरात में पैसा मिलना शुरू हुआ। और उस पैसे का उपयोग करते हुए आप इधर देख सकते हैं, Pakistan is awarded favour ally status by US. आप ये खबर दो हज़ार चार की देख रहे हैं, जब जॉर्ज डब्ल्यू बुश यहाँ के राष्ट्रपति हुआ करते थे अमेरिका के, उन्होंने इन्हें यह सुविधा दी और इन्हें उस समय तीन बिलियन डॉलर की सहायता दी गई कि बहुत बढ़िया, तुमने अपनी जमीन से हमारे हवाई जहाजों को उड़ने दिया जिन्होंने जाकर अफगानिस्तान में तबाही मचाई। आप यहां पर इसको देख सकते हैं। ठीक है, पाकिस्तान को जो फायदे थे उस वजह से क्या-क्या फायदे दिए गए, जैसे इनको पाकिस्तान को कई फायदे दिए गए, जैसे सैन्य साजो सामान, निर्माण के लिए लोन, रिसर्च, डेवलपमेंट, टेस्टिंग के लिए सप्लाई उपकरण, ये सब दिए जाते रहे। उन्नीस सौ सत्ताईस सत्तासी के अंदर इस स्टेटस की अमेरिका ने शुरुआत की थी। अब ये हक्कानी नेटवर्क क्या है, हालांकि मैं इसके बारे में बता चुका हूं, फिर भी आप एक बार देख लीजिए। हक्कानी नेटवर्क जो है <clears throat> <clears throat> वो जलालुद्दीन हक्कानी के द्वारा शुरू किया गया था। जलालुद्दीन हक्कानी कौन था इसके बारे में जान लीजिए, जिसका निधन 2018 में हुआ। जलालुद्दीन हक्कानी एक अफगान मुजाहिदीन कमांडर था। आप जानकर आश्चर्य करेंगे इस कमांडर के बारे में कि ये सोवियत ऑक्यूपेशन जब 1980s में हुआ करता था, उसको हटाने के लिए अफगानिस्तान में अमेरिका और पाकिस्तान के साथ मिलकर इसने सोवियत सेना पर अटैक किए थे, क्योंकि अफगानिस्तान में एक समय तक सोवियत का काफी प्रभाव था। एक बार सीआईए अपना इसे एसेट तक बता चुका है और इसे फ्रीडम फाइटर तक कह चुका है। यूएस प्रेसिडेंट रोनाल्ड रीगन ने इस व्यक्ति को फ्रीडम फाइटर तक कहा था। क्यों? क्योंकि ये सोवियत रूस को भगाने का काम कर रहा था। रेड ये है ना रिपब्लिक चार्ली विल्सन जो है, उन्होंने इसे गुडनेस पर्सोनिफाइड कहा था। सोचकर देखिए, जब सोवियत चला गया तो जलालुद्दीन हक्कानी अब आतंकी कहलाया। 1996 में हक्कानी ने तालिबान को ज्वाइन कर लिया। अंदाजा देखें आप इस बात का कि खुद अमेरिका ने 2012 में इस व्यक्ति को आतंकी करार दे दिया और 2017 से 18 में अमेरिका ने इसके 800 मिलियन डॉलर का जो फंड है वो 800 मिलियन एड जो है वो पाकिस्तान को इसलिए दी कि इसको खत्म करा जाए। यानी अमेरिका ने पहले खुद का जिन्न बनाया और इसको खत्म करने के लिए पैसे दिए। आज भी जो धमकी मिल रही है वो इसी हक्कानी के द्वारा क्रिएट किए गए नेटवर्क को खत्म करने के लिए कि अगर तुमने इसको खत्म नहीं किया तो हम तुम्हारी सहायता रोक देंगे। आप सोचकर देखें तो इसका जो हक्कानी का जो नेटवर्क है वो मैंने आपको बता दिया। फिलहाल इसके पास 3000 से लेकर 10,000 तक इसके पास फाइटर्स हैं और इनका जो मेजर काम है आज भी वो किडनैपिंग करना है, मर्डर करना है और उस आधार पर पैसे जुटाना है। Funding source mainly from Gulf countries, group also involve in kidnapping for money and extortion. यानी कि ये लोगों को हफ्ता वसूली करते हैं, अपहरण करते हैं और उससे पैसा कमाते हैं। सिराजुद्दीन हक्कानी जो है वो इसके बाद में अब लीड कर रहा है। सिराजुद्दीन हक्कानी वर्तमान में Islamic Emirates of Alliance Afghanistan के साथ जुड़कर काम कर रहा है। ये रहा नॉर्थ वजीरिस्तान, जहां पर ये पाकिस्तान में पहले एक्टिवेट हुआ करते थे, अब अफगानिस्तान की सत्ता के अंदर ये जुड़े हुए हैं। जलालुद्दीन हक्कानी जो इसका फाउंडर था उसको अमेरिका के द्वारा मारा गया था 2018 में। कब मारा गया था? जब पाकिस्तान ने हक्कानी को मारने में अमेरिका की मदद की थी। अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान कितना ज्यादा अमेरिका के पैसे पर रहते हुए अपने ही लोगों को जो इसने खुद ने बनाए थे उनको मरवाने के लिए आगे रहा है। पता नहीं कब ये लोग खुद से इस बात को समझेंगे जो इस प्रकार के मतलब इनके कहने पर जिहाद के नाम पर युद्ध करने आतंकी निकल पड़ते हैं, आतंक फैलाने निकल पड़ते हैं। ये इतने तमाम आधार, इतने सारे कारण सामने दिख रहे हैं कि मौका निकलने पर अमेरिका और पाकिस्तान ने अपने ही लोगों को मरवाया है। इनके लिए धर्म केवल लोगों को यूनिफाइड करने का एक तरीका होता है जिसके नाम पर ये लोगों को एकत्रित करते हैं।
उसके बाद में फिर ये अपना काम निकलने के बाद खुद उन्हें मरवा देते हैं। खैर, इनोसेंट लोग इन बातों को समझ नहीं पाते। वर्ष 2017 के अंदर आप इससे अंदाजा लगाएं, 2018 में इसको मरवाया था, 2017 के अंदर यूएस एक बिल लेकर आया था कि इसने, अमेरिका ने पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर बनाया कि तुमने अभी तक हक्कानी पर कोई काम नहीं किया है। ऐसी स्थिति में आईएसआई के जो है ना, ISI has link with Haqqani network, ऐसा यूएस के जर्नल ने बोला था। अरे तुमने आईएसआई का लिंक तो खुद ने डेवलप करवाया था भाई, आईएसआई सीआईए के साथ मिलकर हक्कानी को डेवलप कराई थी। US suspend at least 900 million in security aid to Pakistan. Pakistan के 2018 में पैसे रोक लिए गए। क्यों? क्योंकि तुम हक्कानी के ऊपर कुछ कार्रवाई नहीं करवा रहे हो। तभी तो बेचारे ने मिलकर के कार्रवाई करवाई, हक्कानी को मरवाया, 900 मिलियन की एड रोक करके। यानी इनको तो हमेशा बार्गेनिंग करके मरवाते आए हैं। US military to cancel 300 million in Pakistan aid over terror group, 300 million फिर रोक लिए 2018 के अंदर। आप सोचकर देखें कि इतनी स्थिति इमरान खान की बिगड़ गई थी 2019 में कि ये खुद अमेरिका जाकर ये स्वीकार कर लिए। आप कटिंग देख लीजिए कि we still have 30,000 to 40,000 terrorist. आप सोचकर देखें कि ये खुद से खुद स्वीकार करते हैं कि हमारे यहाँ 30,000 से लेकर 40,000 आतंकी रहते हैं। अब यही बात जब इंडिया बोल देता है इनके बारे में तो ये लोग पिनक जाते हैं, बुरा लग जाता है इनको। इमरान खान खुद स्वीकार करके आए हैं कि हमारे यहाँ इतने आतंकी रहते हैं, उन्हें मारने के लिए हमें पैसा चाहिए, तो ऐसी स्थिति में ही सही हमें पैसा दे दो। अमेरिका ने इस वजह से इनको इस बार मदद देते हुए, डोनाल्ड ट्रंप ने तो सारी मदद रोक दी थी, बाइडेन ने फिर से थोड़ा सा इनके ऊपर उम्मीद जाहिर की है। 450 डॉलर मिलियन की, पचास, चार सौ पचास मिलियन डॉलर की इनको मदद भेजी है। एफ सिक्सटीन फ्लीट को ताज़ा तरीन रखने के नाम पर पैसा भेजा है कि तुम जाओ और फिर से आतंकी मारो। अब देखना होगा साथियों कि आगे ये किस तरफ जाते हैं। फिलहाल के लिए तो इनके कुछ अच्छे होते हुए कर्म दिख नहीं रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो अपने सभी साथियों से साझा करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको जानकारी पसंद आ रही है, चैनल सब्सक्राइब कर भी लिया है तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। आपका समय शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा रेफरल कोड है ANKIT10, जिसका यूज़ करके आप अनअकैडमी का कोई भी कोर्स परचेज करें उस पर 10% का आपको इंस्टेंट discount प्राप्त होता है, चाहे फिर आप यूपीएससी में हो, एसएससी में हो, बैंकिंग में हो, रेलवे में हो, किसी भी कैटेगरी में जाए। धन्यवाद। <clears throat>